अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Chicken Malai Cutlet बनाने की रेसिपी। ये जो कटलेट है ना, ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। इन्हें बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता, लेकिन इनका जो टेस्ट है ना, वो बहुत ही लाजवाब होता है। और 250 ग्राम चिकन में आप लोग बहुत सारे कटलेट बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ और बनाते हैं Chicken Malai Cutlet. तो सबसे पहले चिकन को बॉईल करके हम उसके रेशे कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम बोनलेस चिकन में 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और 1 टीस्पून नमक डालकर उसे बॉईल कर लिया और उसके बाद से उसे ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया, तो इसके रेशे हो गए। आप चिकन के रेशे हाथों से भी कर सकते हैं या अगर आपके पास ग्राइंडर है तो फिर आप उससे भी कर सकते हैं। अब हम इसमें आलू शामिल करेंगे। तो चार मीडियम साइज़ के आलूओं को बॉईल कर लें और उसे मैश करके इसमें ऐड कर लें। लेकिन अगर आपके पास बड़े साइज़ के आलू हैं तो आप दो ही आलूओं का इस्तेमाल करें। बारीक कटी हुई हरी मिर्च हम इसमें ऐड करेंगे। हरी मिर्च जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जितना आपको तीखा पसंद है उतना डालें। और थोड़े से हम इसमें धनिया पुदीने के पत्ते ऐड करेंगे बारीक कटे हुए। वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे और वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर हमें इसमें शामिल कर लेना है। और वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, चिली फ्लेक्स हम इसमें ऐड करेंगे, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना तो आप ना डालें। और साथ ही हम इसमें हस्ब ज़ायका नमक ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच हम इसमें बटर ऐड करेंगे, एक क्यूब ले सकते हैं आप। और ये बटर डालने से ना इन कबाब का टेस्ट बहुत अच्छा इन्हांस होता है। और साथ ही हम इसमें दो बड़ा चम्मच फ्रेश क्रीम डालेंगे। आप चाहें तो दूध पे जमी हुई मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दो क्यूब चीज़ के हम इसमें ऐड करेंगे ग्रेट करके। आपकी मर्ज़ी है, आपको डालना है तो डालें और अगर नहीं डालना है तो ना डालें, ज़्यादा डालना है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और ध्यान रहे चीज़ में भी नमक होता है तो नमक जो है वो इस हिसाब से डालें। और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से सोवा, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है या अगर आप नहीं डालना चाहते तो ना डालें। सोवा डालने से इन कबाब का टेस्ट बढ़ जाता है, लेकिन अगर आपको नहीं डालना तो आप ना डालें। साथ ही हम इसमें half cup bread crumb add करेंगे, तो उससे क्या होगा, जो इसमें मॉइस्चर है ना वो सारा एब्जॉर्ब हो जाएगा और इन्हें एक बाइंडिंग एजेंट मिल जाएगा, तो उससे कटलेट जो है वो अच्छे से बनेंगे। अगर आपको लग रहा है कि अभी भी स्टिकी है ब्रेड क्रम डालने के बाद, तो थोड़ा सा और ब्रेड क्रम ऐड कर लें। अब हम कटलेट्स बना लेते हैं। तो कटलेट्स का जो साइज़ है, अगर आपको बड़े बनाना है तो आप बड़े बना सकते हैं। यहाँ पर हम मीडियम साइज़ के कटलेट्स बना रहे हैं, तो थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और बस इनके कटलेट बना लेंगे। आप हाथों को ऑयल से ग्रीस करके भी इन कटलेट्स को बना सकते हैं। और देखिए ब्रेड क्रम डालने की वजह से ये बिल्कुल भी चिपक नहीं रहे हैं, बहुत ही अच्छे से बनते जा रहे हैं। तो ऐसे ही हम सारे कबाब्स यानी कटलेट्स को बना लेंगे।
अब हम कोटिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे दो अदद अंडे। अगर आपको अंडों का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप मैदे से भी इन्हें कोट कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का powder, half tea spoon chilli flakes और हाफ़ टी स्पून नमक डाल के हम इसे मिक्स कर लेंगे। अगर आपको अंडा यूज़ नहीं करना है तो ये सारी चीज़ें आप मैदे में डाल लें। अब एक कटलेट लेंगे हम और पहले उसे अंडे में डिप करेंगे और फिर थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा अंडा है वो निकल जाए। फिर हम इसे ब्रेड क्रम्ब पे डाल के और अच्छे से इसे हमें ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए कटलेट्स की जो कोटिंग है वो हो गई है। ऐसे ही हम सारे कटलेट्स को कोट कर लेंगे अंडे और ब्रेड क्रम्ब से।
तो यहाँ पर जो सारे कटलेट हैं वो कोट हो चुके हैं। अगर आपको फ्रीज़ करना है तो आप इन्हें पंद्रह दिनों के लिए फ्रीज़ कर सकते हैं, दो हफ्ते के लिए। तो इन्हें एयरटाइट कंटेनर या जिपलॉक बैग में रख के फ्रीज़ कर लें। अब हम चलते हैं इन कटलेट्स को फ्राई कर लेते हैं।
तो फ्राई करने के लिए ऑयल को हमें गरम कर लेना है। जब ऑयल अच्छा तेज़ गरम हो जाए तब हम गैस की फ्लेम मीडियम करके और इन कबाब्स को डालेंगे उसमें। हाई फ्लेम पर बिल्कुल तेज़ गरम तेल में इन्हें मत डालें वरना ये जल जाएंगे। ये malai Cutlet जो है वो बहुत सॉफ्ट होता है ना, इसीलिए। और जब इनका कलर चेंज हो जाए तो इनकी साइड्स चेंज कर देंगे और दूसरी तरफ से गोल्डन होने तक हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। थोड़ी देर बाद आप चाहें तो गैस की फ्लेम हाई कर कर और इनका जो कलर है वो चेंज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान देना पड़ेगा कि ये जले ना। अब यहाँ पर ये जो कटलेट हैं ये फ्राई हो चुके हैं, इनका कलर भी चेंज हो चुका है। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं टिश्यू पेपर पर। तो लीजिए तैयार है यहाँ पर Chicken Malai Cutlet. ये जो कटलेट है ना, आप इन्हें सॉस, हरी चटनी दोनों में से किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये दोनों के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। ये कटलेट्स जो हैं वो बहुत ही लाजवाब लगते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। तो इस रेसिपी को इस रमज़ान ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। Chicken Malai Cutlet की ये रेसिपी अगर आप लोगों को पसंद आ जाए तो इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने का शुक्रिया। Thank you so much.